नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं हूं प्रियदर्शन। bihar की सियासत में jitan ram manjhi पिछले कुछ वर्षों में एक ऐसे चेहरे के रूप में उभरे हैं जो समय-समय पर न केवल अपने बयानों से सुर्खियां बटोरते हैं, बल्कि समय-समय पर अपनी जो राजनीतिक विचारधारा है उसमें अलग-अलग तरीके के बदलाव ला करके भी हमेशा अपने लिए बेहतर राह अख्तियार करते हैं। और वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव के पहले एक बार फिर से jitan ram manjhi कुछ उसी रास्ते पे चलते दिख रहे हैं। भले ही वे bihar में नीतीश सरकार के नेतृत्व वाले महागठबंधन में हों, लेकिन चाहे jitan ram manjhi हों या उनके बेटे संतोष सुमन हों, दोनों पिछले कुछ दिनों से लगातार प्रेशर पॉलिटिक्स की जो बात होती है उसे करने में कहीं से भी पीछे नहीं नजर आ रहे हैं। और यह इसलिए क्योंकि हाल फिलहाल ही उनके बेटे संतोष सुमन और खुद jitan ram manjhi दोनों ने अलग-अलग समय में बयान देकर के नीतीश कुमार और एनडीए यानी कि केंद्र में जो नरेंद्र मोदी नीत भाजपा सरकार है, उन दोनों को खुला ऑफर दे दिया है कि अगर आप हमारी झोली भरिएगा तभी हम आपके साथ होंगे, अन्यथा हम अपना रास्ता खुद अख्तियार करेंगे। तो jitan ram manjhi किस रास्ते पे चलेंगे, इसके लिए आपको jitan ram manjhi के कुछ पुराने जो राजनीतिक इतिहास है उस पर भी नजर दौड़ाने की आवश्यकता है। और jitan ram manjhi किसके लिए भरोसेमंद होंगे, किसके विश्वास पात्र बनेंगे, इसके लिए वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव के पहले मांझी एक अबूझ पहेली के रूप में नीतीश कुमार और भारतीय जनता पार्टी दोनों के लिए फिलहाल बने हुए हैं। दरअसल jitan ram manjhi के बेटे संतोष सुमन ने हाल फिलहाल ही कहा था कि उनकी पार्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान महागठबंधन में रहते हुए 5 सीटों की मांग की है। लेकिन उन्होंने यह भी कहा था कि हमें 5 सीटें देने के लिए नीतीश कुमार अगर तैयार हैं तो ठीक है, अन्यथा अगर 2 से 3 सीटें भी हमें मिल जाए तो हम उसके लिए तैयार रहेंगे। लेकिन इस बीच अचानक से jitan ram manjhi ने एक दिन पहले ही अपने बेटे के साथ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात की और इस मुलाकात के बाद अलग-अलग सियासी मायने निकाले जाने लगे। हालांकि संतोष कुमार सुमन ने यह कहा कि नीतीश कुमार से हुई उनकी मुलाकात क्षेत्र की समस्याओं के को लेकर के थी, इसके अलावा राजनीतिक बातें भी हुई। लेकिन महत्वपूर्ण यह है कि आखिर ऐसी क्या मजबूरी रही कि अचानक से jitan ram manjhi नीतीश कुमार से मिलने पहुंच गए और वे कौन सी राजनीतिक बातें हैं जो दोनों के बीच हुई होंगी। दरअसल jitan ram manjhi सभी गठबंधनों के लिए मजबूरी क्यों बन गए हैं, इसके लिए उनकी राजनीतिक यात्राओं को समझना बेहद जरूरी है। jitan ram manjhi मौजूदा समय में bihar में दलित राजनीति के यानी कि जो दलित वोट बैंक है उसके केंद्र में आते हैं। jitan ram manjhi मुसहर जाति से आते हैं और जब नीतीश कुमार ने वर्ष 2014 के लोकसभा चुनाव के बाद अपना इस्तीफा दिया था तो उस समय उन्होंने jitan ram manjhi को bihar का मुख्यमंत्री बनाया था। मुख्यमंत्री बनने के बाद से लगातार jitan ram manjhi जब तक सर-, पद पर बने रहे तब तक अपने बयानों से सुर्खियां बटोरते रहे। हालांकि jitan ram manjhi ने को बाद में नीतीश कुमार ने मजबूरी बस हटा दिया, क्योंकि मांझी के मुख्यमंत्री रहते हुए नीतीश असहज महसूस कर रहे थे। नतीजा हुआ कि एक दौर में जनता दल यूनाइटेड के नेता रहे jitan ram manjhi मुख्यमंत्री पद से हटाए जाने के बाद अपना यह अपमान भूल नहीं पाए और उन्होंने हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा नाम के एक राजनीतिक दल का गठन कर लिया। बाद में मांझी वर्ष 2000 चाहे 15 का लोकसभा विधानसभा चुनाव हो या वर्ष 2019 का लोकसभा चुनाव हो या वर्ष 2020 के bihar विधानसभा का चुनाव हो, इन तमाम चुनावों में अपने लिए मुफीद रास्ता अख्तियार करने के लिए अलग-अलग समय में अलग-अलग राजनीतिक फैसले लेते रहे। यानी कि समय-समय पर वे सबके साथ आते जाते रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के साथ भी उनकी उतनी ही बनी है जितनी नीतीश के साथ बनी है। इतना ही नहीं, राष्ट्रीय जनता दल के लिए भी उन्होंने अपने द्वार खोल रखे हैं और समय-समय पर नीतीश सरकार के फैसले पर हमलावर होने को लेकर के भी मांझी कभी पीछे नहीं हटते हैं। यानी कि आप गौर कीजिएगा तो चाहे नीतीश कुमार का शराबबंदी का निर्णय हो या bihar में जो शासन व्यवस्था के लेकर के अलग-अलग सवाल उठते हैं, तो इन सब को लेकर के मांझी अपनी ही सरकार पर हमलावर भी रहते हैं। बाद में वो अचानक से बैकफुट पर भी आ जाते हैं। तो यानी कि बयानों को देना और बयान बदलना, यह सब उनका रहा है। तो वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव के पहले एक और bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार महागठबंधन को मजबूत करने के लिए तमाम राजनीतिक दलों को अपने साथ लाना चाहते हैं। ऐसे में मुसहर जाति से आने वाले jitan ram manjhi दलित वोट बैंक के लिए एक मुफीद चेहरा हैं। उनके चेहरे के भरोसे नीतीश कुमार अपनी पार्टी को आगे बढ़ा सकते हैं, यानी कि महागठबंधन के खाते में एक बड़ा वोट बैंक आ सकता है। लेकिन दूसरी ओर जो एनडीए है, यानी कि केंद्र में नरेंद्र मोदी नीत सरकार, वह एनडीए भी अपने खाते में ऐसे bihar के दलित नेताओं को लाना चाहती है जिनके चेहरे के बदौलत bihar में दलित नेता जो वोट बैंक है उसे अपनी ओर आकर्षित किया जा सकता है। इसमें पिछले वर्षों के दौरान रामविलास पासवान एक बेहतर चेहरा थे और अब एनडीए की कोशिश है कि चिराग पासवान के अतिरिक्त कुछ अन्य चेहरों को इसमें शामिल किया जाए। इसमें मौजूदा समय में jitan ram manjhi एक ऐसे प्यादे हैं जिनका इस्तेमाल करके वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव में एनडीए भी बड़े स्तर पर अपने वोट बैंक को बढ़ा सकती है। तो यही वजह है कि आज स्थिति है कि jitan ram manjhi यही चाहते हैं कि उनके लिए जो भी दल जितना ज़्यादा उनको एक तरीके से कहें तो लाभान्वित करें, वह उसकी ओर जाने में कतई पीछे नहीं हटेंगे। यानी कि 2024 के लोकसभा चुनाव में jitan ram manjhi किसके साथ रहेंगे, इसे लेकर के जो पेशोपेश की स्थिति है वह पेशोपेश की स्थिति आज भी बनी हुई है और आने वाले समय में भी इसलिए बनी रहेगी क्योंकि जब तक लोकसभा चुनाव के दौरान सीटों का बंटवारा नहीं होता है तब तक मांझी का प्रेशर पॉलिटिक्स तमाम राजनीतिक दलों और गठबंधनों के ऊपर बना रहेगा। उसमें जो मांझी की बातों को मानेंगे, मांझी उनके साथ जाएंगे और उनकी नैया को पार लगाने के लिए उनके साथ उनके नाव पर सवारी कर सकते हैं।